तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो चलिए पहले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा। करे कि भारत की सबसे मीठे, भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील निम्न में से कौन सी है? यहाँ पर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील निम्न निम्नलिखित में से कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सब, सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि वुलर झील इज राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का दूसरा नंबर प्रश्न है कि किसने पाटलिपुत्र को पोलीप्रोथा पोलीप्रोथा कहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Megasthenes, option number A student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का तीसरा नंबर प्रश्न है। और आप लोगों अगर आप लोग क्या करिएगा, अगर आप सभी को किसी भी प्रश्न का अगर आंसर पता होता है तो आप सभी डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि सर दूसरा नंबर प्रश्न का ये हो जाएगा, तीसरा नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। इससे क्या होगा कि आप सभी के अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि आप सभी कितने क्वेश्चन को अटेंड कर पाते, टाइम मैनेजमेंट कर पाते हैं, जिससे क्या होगा कि आप सभी के एग्जाम में अच्छे स्कोर कर पाने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। और लास्ट में आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आप सभी ने कितने क्वेश्चन को अटेंड कर पाते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ था? तो मंदिर निर्माण कला के जन्म सर्वप्रथम की बात किया जाए कब हुआ था, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का गुप्त काल में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा गुप्त काल में आरंभ हुआ था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न पूछा जा रहा है फोर नंबर कि मोहिनी अट्टम नृत्य रूप का विकास निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ है? यहाँ पर आप सभी से प्रश्न पूछा जा रहा है कि मोहिनी अट्टम किस राज्य का एक लोक नृत्य है, और आप सभी के एग्जाम में लोक नृत्य से एक से दो प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, तो ध्यान दीजिएगा आप सभी क्लास पर। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि केरल राज्य से संबंधित हो जाएगा। जैसे कि पूछ लिया जाएगा आप सभी से कुचिपुड़ी तो आंध्र प्रदेश का हो जाएगा, गुजरात के गरबा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे आप सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न है कि गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो फटाफट इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में डालिए, ठीक है ना।
तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि मेघना इज राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो फटाफट इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में डालिए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा। तो दिल्ली के निर्माण की बात करें लाल किला का, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का शाहजहां के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए सेवन नंबर प्रश्न की पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था। पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था तो सेवन का हो जाएगा आप सभी का शेर शाह ने बनाया था। शेर शाह ने बनाया था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का एट नंबर प्रश्न है कि पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन था? पृथ्वीराज विजय का लेखक निम्नलिखित में से कौन थे? तो फटाफट आप सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में डालिए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि जय नय, जय नक हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो विश्व के सबसे ऊंचे जलप्रपात की बात करते हैं कि विश्व के सबसे ऊंचे जलप्रपात इनमें से कौन है? तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का एंजिल। एंजिल जलप्रपात विश्व के सबसे ऊंचे जलप्रपातों में से एक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न दस नंबर की विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो विश्व में महाद्वीपों की संख्या की बात करते स्टूडेंट की विश्व में महा महाद्वीपों की संख्या कितनी हो जाएगी? तो दस का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि सात हो जाएगा। कितना हो जाएगा? सात इज राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि मत्सावा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? मत्सावा बंदरगाह निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? ग्यारह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि इरिट्रिया, इरिट्रिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को बात करते बारह नंबर की विश्व के आटे की मंडी, विश्व के आटे की मंडी के नाम से कौन सा नगर जाना जाता है? विश्व की आटे की मंडी के नाम से आ, कौन सा नगर जाना जाता है? तो बारह का जगह डी यानी कि Duluth, Duluth option number D आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है बारह तेरह नंबर कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के विद्रोह की बात, विद्रोह के नेतृत्व की बात करें कि बिहार में किसने किया था, तो Kunwar Singh option number B आप सभी का राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए अगले प्रश्न को बात करते चौदह नंबर की उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो चौदह का जगह बी यानी कि डॉक्टर प्रसाद, डॉक्टर प्रसाद हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का पंद्रह नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह रहा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन किस शहर में हुआ? तो कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन किस शहर में हुआ था? तो पंद्रह का जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि हरिपुरा में। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। चलिए अगला प्रश्न है कि जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? अगला प्रश्न ध्यान दीजिएगा, करें कि जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो सोलह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि शरावती नदी पर स्थित हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते सत्रह नंबर की नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? पूछा जा रहा है कि नासिक किस नदी के किनारे स्थित हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सत्रह का ऑप्शन नंबर डी यानी कि गोदावरी नदी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में औद्योगिक वित्त का शिखर संगठन है। तो अठारह का जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि I D B I, I D B I option number A आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं उन्नीस नंबर की भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिवेशन कब लागू किया गया था? भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? तो उन्नीस का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि उन्नीस सौ अड़तालीस में। चलिए अगला प्रश्न की बौद्ध शिक्षा का केंद्र था, बौद्ध शिक्षा का केंद्र था।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि विक्रमशिला हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है। तो 21 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि छांदोग्य उपनिषद में ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं ट्वेंटी टू नंबर की, भारत में सबसे प्राचीन विवाह है, बिहार है। तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नालंदा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न की बम्बई, मद्रास और कलकत्ता कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? बम्बई, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना की बात करते हुए स्टूडेंट की कब किया गया था? तो 1861 में किया गया था। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा 1861 ईस्वी में। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं कि प्रसिद्ध चरकुल्ला नृत्य संबंधित है। प्रसिद्ध चरकुल्ला नृत्य किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर सी यानी कि ब्रजभूमि से। ऑप्शन नंबर सी ब्रजभूमि। अगला प्रश्न कि कंस मेला आयोजन होता है, तो कंस मेला की बात करते तो ये आपसी के मथुरा में होता है। चलिए अगला प्रश्न है कि ब्लैक पर्ल किस खेल से संबंधित है? तो ब्लैक पर्ल की बात करते तो ये संबंधित हो जाता है आप सभी का स्नूकर से, सॉरी आप सभी के फुटबॉल से संबंधित हो जाएगा। फुटबॉल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं आप सभी का ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि कानपुर में हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी का कि सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो ग्रीक की सभ्यता हो जाएगा। अगला प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय आप सभी के व्यापार हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि मेगास्थनीज ने किया था। आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले प्रश्न के साथ, और आप सभी एक क्वेश्चन के साथ साथ हर एक क्वेश्चन की एक आप सभी आंसर कमेंट बॉक्स में देने का कोशिश करिएगा कि आप लोग कमेंट बॉक्स में हर एक क्वेश्चन का आंसर दे पाए। इससे क्या होगा कि आप सभी के अंदर ही कॉन्फिडेंस आएगा कि आप लोग कितने क्वेश्चन को अटेंड कर पाते हैं, ताकि आप लोगों का तैयारी कैसा चल रहा है, ठीक है ना।
चलिए पहले प्रश्न को बात करते हैं। पहला प्रश्न कर रहा है कि भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि उत्तर प्रदेश आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में रेलवे लाइन सबसे अधिक हो जाएगी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का दूसरा नंबर प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम उपक्रम कौन सा है? तो फटाफट आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में डालते रहिए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का भारतीय रेल। भारतीय रेल ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। और इस क्लास के अंदर स्टूडेंट आप सभी के लिए टोटल 100 एमसीक्यू क्वेश्चन लिया गया है, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी जगह रेल सामग्री नहीं बनाई जाती है? यानी कि इनमें से ऐसी कौन सी जगह है जहां पर रेल सामग्री नहीं बनाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि मुंबई इज राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का फोर नंबर प्रश्न है कि अब तक काम में आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? यहाँ पर पूछा जा रहा है, कह रहे कि अब तक काम आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Fairy Queen, option number A आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। और आप सभी के एग्जाम में ऐसे प्रश्न बहुत बार देखने को मिलते हैं जो कि आप सभी के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न है कि देश में माल परिवहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? देश में माल परिवहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का रेलवे, क्योंकि ज़्यादातर माल पहुंचाने के लिए रेलवे का ही प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न है एंड ध्यान दीजिएगा कि आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न स्टूडेंट आप सभी से क्या पूछा जा रहा है। करें कि निम्नलिखित में से भारत के सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? भारत में सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? तो सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा, फटाफट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में डालते रहिएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आप सभी का लॉर्ड कॉर्नवालिस हो जाएंगे। Lord Cornwallis option number A आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न है कि बैंकिंग कारोबार की शुरुआत हेतु साझेदारों की अधिकतम सीमित संख्या क्या है? बैंकिंग कारोबारों की शुरुआत हेतु साझेदारों की अधिकतम सीमित संख्या क्या है? अधिकतम साझेदारों की सीमित संख्या क्या है? तो ये हो जाएगा आप सभी का दस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हुए स्टूडेंट, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए एट नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि स्वतंत्रता कालावधि के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? स्वतंत्रता कालावधि के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जे पी जे बी कृपलानी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं नाइन नंबर की भारतीय संविधान के अनुसार कितनी भाषाओं को कार्यालय कार्यालयी भाषा का दर्जा दिया गया है? भारतीय संविधान के अनुसार कितनी भाषाओं को कार्यालयी भाषा की दर्जा दिया गया है? तो नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ट्वेंटी टू, यानी कि बाईस आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। चलिए अगला प्रश्न है दस नंबर की भारत में सर्वप्रथम किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया जाता है? भारत में सर्वप्रथम किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया था? तो दस का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आर्यभट्ट इज राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं ग्यारह नंबर है कि निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान के कौन सी प्रशाखा प्रशाखा यकृत के उपचार और अध्ययन से संबंधित है? उपचार और अध्ययन से संबंधित है। तो ग्यारह का जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हेप्टोलॉजी हो जाएगा, हेप्टोलॉजी ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि लोकतंत्र और विकास के लिए पंचायती राज स्थान स्थाओं संस्थाओं के पुनः स्थापना के लिए राजीव गांधी द्वारा 1986 में गठित समिति का नाम क्या था? तो इस समिति की बात करें तो इस समिति का जो नाम था ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एल एम सिंधी समिति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का तेरह नंबर प्रश्न है कि गली के पीछे लाइट में किसका प्रयोग किया जाता है? गली के पीले लाइट में किसका प्रयोग किया जाता है? गली के पीले लाइट में ना, जो लाइट लगाई जाती है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो लाइट लगाई जाती है, जो जो पीला येलो कलर का जो आता है ना, उसमें आ, किसका प्रयोग किया जाता है?
तो तेरह का जगह आप सभी का यहाँ पर नियोन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, सोडियम, इसमें नहीं बताया जा रहा कि आखिर गैस में तो सोडियम हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पर बात करते हैं। चौदह नंबर है कि कैबिनेट मिशन जिसमें 1946 में कैबिनेट मिशन योजना तैयार की थी, इनमें से इनमें निम्नलिखित गणमान्य में से कौन शामिल थे? तो चौदह का जगह ऑप्शन नंबर बी यानी कि सर पैथिक पैथिक लॉरेंस हो जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर की भारत में शिक्षा की प्रगति की समीक्षा हेतु विलियम इंटर समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो पंद्रह का जगह ऑप्शन नंबर ए यानी कि अठारह सौ बिरासी में ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का सोलह नंबर प्रश्न है कि स्नूकर का खेल कितने गेंदों के साथ खेला जाता है? स्नूकर का खेल कितने गेंदों के साथ खेला जाता है? तो सोलह का जगह आप सभी का ट्वेंटी टू यानी कि ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा बाईस गेंदों के साथ खेला जाता है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का सत्रह नंबर की टकला मानन माकन रेगिस्तान कहाँ पाया जाता है? टकला टकला मानक रेगिस्तान कहाँ पर पाया जाता है? सत्रह का जगह सी यानी कि चीन में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी चीन हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं अठारह नंबर की तमिलनाडु, उड़ीसा और छोटा नागपुर और मेघालय के छोटे हिस्से में पाई जाने वाली रंग का लाल रंग लाल होता है और यह कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। तो अठारह का जगह आप सभी का यानी कि लेटराइट मिट्टी होती है, ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का कि संसद के दो सत्रों के बीच का अधिकतर अंतराल हो सकता है, तो छः महीने का हो सकता है, छः महीना ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का कि विश्व वन्य वन्य जीव दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो इस दिवस की बात करें तो आप सभी के तीन जून को मनाया जाता है। एंड आप सभी के एग्जाम में स्टूडेंट ऐसे प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि कौन सा दिन कब मनाया जाता है, तो ऐसे टॉपिक पर आप लोग थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है ट्वेंटी वन नंबर कि हाल ही में नरेंद्र मोदी ने अपनी विदेश यात्रा के दौरान सीमा मलाका मंदिर के दर्शन किए, यह किस देश में स्थित है? तो ट्वेंटी वन का जगह बी यानी कि श्रीलंका। चलिए अगला प्रश्न है कि कोंकण रेलवे द्वारा भारत का सबसे ऊंचा रेलवे पुल रियासी जिले में बनाया जा रहा है, यह किस नदी पर बनेगा? तो ये चिनाब नदी पर बनने वाला है, ऑप्शन नंबर बी चिनाब नदी।
अगला प्रश्न आपसे 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेल, जिन्हें तब ब्रिटिश एम्पायर गेम गेम्स के नाम से भी जाना जाता था, कहाँ खेला गया था? तो 23 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि हैमिल्टन, हैमिल्टन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न 24 नंबर के आधुनिक वाहनों में प्रयुक्त एयर बैग का निर्माण वर्ष 1973 में किस वाहन निर्माता द्वारा किया गया था? तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि जनरल मोटर्स के द्वारा। भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादन करता है? तो बांग्लादेश। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं।